एक्यूरेट योगा फैमली में आप सबका स्वागत है एक्यूरेट योगा आज एक जनामाना नाम बन चुका है जिसके फाउंडर डॉक्टर अमन दीप सिंग है और जिन्होंने बहुत ही कम समय में कि 150 से कुछ ज्यादा ही नेट और ज्यारेफ को क्वालिफाई कराया है स्टूडेंट्स को तो बहुत ही मेहनती इंसान है उनकी जितनी प्रशंसा की जाए वो कम है उनके सानिद्धे में जो भी आया वो उनकी तारीव किये बिना नहीं रह सेका तो इस तरीके से इसी सीरीज मे हमारे आगे मिस्टर अनिल जी है जो कि जे आरेफ जिनोंने लिया है और आज हम उनसे मुलाकात करेंगे उनसे जानेंगे कि उनका कैसा सफर रहा एक्यूरेट योगा फैमिली के साथ और क्या एक्सपीरियंस उनका रहा है अनिल जी आपका एक्यूरेट योगा फैमिली में स तो सबसे पहले तो अनिल जी आप अपना परीचे दीजिए मेरा नाम अनिल कुमार है और मैं हर्याना में इसार डिश्टिक से एक सामने किसान परिवार से विलोंग करता हूँ मैंने प्लस टू नौन मेडिकल से उसके बाद बेसे नौन मेडिकल से उत्राखंड ओपन उनिवर्श्टि से मैंने माश्टर इन योगा किया है तो आप ने मेडिकल खेतर में होते हुए और योगा की तरफ टर्ण किया तो इसके पीछे कुछ गूड रहसे या कोई ऐसी घटना आप शेयर करना चाहेंगे जी मैं बिलकुल मैं दस से तेरा का बेच मेरा ग्रिजिवेशन था में उसके बाद मैं टीज करने लग गया था टीज करते करते यानि कि 2-3 साल मेरे को अज्यूकेशन लाइन में हो गए थे उसके बाद मेरे स्वास्थे से समझ देते हैं कुछ दिक्कत हो गए थी और यानि कि लाइक डिप्रेशन फिर मैं पतंजली से जुड़े हुए थे एक मित्तर राकेश जी तो राकेश जी ने करने के बाद मेरे को इतना अच्छा लगा कि शर आप इसमें उलीप में जाना चाहा रहा हूं तो थि पूले आप इसमें track के अंदर इसमें चाहे किसी भी क्षेत्र का बंदा हो, वो सब एक बार अगर परीचे हो जाए तो वो जुड़े बिना नहीं रह सकता है, क्योंकि जीवन का सार ही योग है, जिसको समझ में आ जाए, तो अब जब आपने योग करने की ठान ली, कि योग के क्षेत्र में आपको आगे जी मेरा ओपन का विद्यारती थी था, तो बेस मेरा योग से नहीं था, तो मेरे लिए एक बहुत बड़ा, यानि की मुसीबत थी कि मैं इस सफर को कैसे तया करूँ, फिर मैंने सोचा भी पहले तो प्रेक्टिकली को मजबूत किया जाए, तो मैं उसी डूरेशन में चला ग बाद भी मैंने, यानि की बहुत ही थोड़ी मार्जन से, यानि की एक दो क्यूशन से मेरा नेट ही रह जाता था, फिर मैंने सोचा यह तो नहीं हो पाएगा, तो मैंने इसको छोड़ दिया, और छोड़ने के बाद क्या हुआ, कि मैं प्रेक्टिकल में बहुत अच्छा हो क्या था, मैंने प्रेक्टिस की, और उसी डूरेशन लोगडाउन लग गया, लोगडाउन के दुरान क्या हुआ, बेहन सिमा जी है मेरे, उन्होंने बोला मेरे को नेट की तियारी करनी है, ऐसे से मेरी फ्रेंड कोई ओनलाइन प्लेटफों है, तो उनसे कोचिंग ले रही ह लेकिन कुछ समय बाद सर की कोल वापिस आई, सर मेरे से 5-7 मिनट जो बातें की में, उसके दुरान में ने उनको मेरा भी थोड़े से बताया भी, ऐसे सर मैं थोड़े मार्जन से रह जाता हूँ, लेकिन मैं तो बेहन के बारे में थोड़ा करने के लिए आप से चर्चा करन होना चाह रहा हूँ, लेकिन सर ने वो 5-7 मिनट की बातें ऐसी कहते ना में, यानि की एक पोटेंशियल, एक एनरजिटिक बात ले दी, कि अनिल जी आप एक बार मेरे कहने से आप इस मैदान में उतरिये और आप जियरफ ही कर जाओगे, नेट से मार्जन से रह रहे हो, तो जैसे आपने बता है ना कि जो सर कॉल किया आया, सर से आपका जो अटेच्मेंट हुआ या उनसे जो बातचीत हुई, तो उनसे जुड़े बिना फिर रह नहीं सकता कोई जी, तो उनके वानी में समझेए कि उनके मोटिवेशन में वो प्रभाव है, जी मैं, उनकी बात करने का जो तरीका है, जो अप्रोच हैं समझाने का, जो एनर्जी है में, यानि कि उसी दिन मैंने कोर्स परचेज करने के बाद स्याम को क्लास शुरू करती, सर के ओनलाइन, और सर ने सब्स्रिप्चिन के दोरान इतनी अच्छे से स्पेसल वीडियो बना रखे थे, तो फिर उन कि कोल पर जब बात करते हैं, तो पूरे सरीर के एक बार रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि उन चीज़ों इकना टॉच्मिन हो गए, इचनी सर्दा बनगी उस आवाज के साथ है, कि सर्दे बात होती है ना, तो बिलकुल लगता है, तो जैसे आपने एड्मिशन तक, एन्रॉल्मेंट नंबर तक आपने बताया, उसके बाद क्लास भी अटेंड की, और क्लास अटेंड करने के बाद, आप क्या सेजिस्ट करोगे, जैसे कि नए बच्चे भी अन्रॉल हो रहे हैं, कि उनको लाइव क्लासे से कितना फाइदा मिलता है, या रिकॉर्डेड क्लास या थोड़ा सा पहले बच्चा जुड़ा हैं, तो उसके हर बच्चे के लिए अलेलग स्टेजी होगी, अगर थोड़े दिन पहले जुड़ा हैं, वो बच्चा ये ना सोचे कि मेरा तो जोन वाला तो टाइम बहुत कम है, जो सर का टंटेंट है, सर ने तो पीडियो बना र रिपीटिशन के इसाब से देखेंगे, सर की एप्लिकेशन पे में यानि की पीडियाफ हैं, उन पीडियाफ को बार बार पढ़ेंगे, इकनी समझ विक्सित हो जाएगी, कि हम अच्छे से निकाल जाएंगे, मैं जोन वाला स्पेशल रिकॉर्डिंग जो उनकी है, जो कम ट सास के दुरान बताते रहते हैं, वो स्पेशल वीडियो में हो जो ही वहाँ, वो पीडियाफ की हटी हैं, और सर ने इतना अच्छे से पीडियाफ को सेट कर रखा हैं, यानि कि हर एक उसन को पूरा एक्स्प्लेनेशन, हर एक ओप्शन पर काम कर रखा हैं, तो उनका भी अल अच्छा सा योग समंदित चीजें हैं, मूल गरंथ हैं, तो उनको अराम से पढ़ें, तो उस चीज़ का तो देखो में, सोटकट मेथड तो अलग चीज हैं, और वो समार्ट बरक अलग होता हैं, तो वो हार्ड बरक भी साथ में करेंगे, तो उनका जो ज्यान का लेवल हैं जो नोलेज हैं, वो अलग रहेगा, तो हर बच्चे के लिए अलग स्ट्रजी होती हैं, लेकिन सर्के जुडने के बाद बच्चे के अंदर एक ऐसी मोटिवेशन, ऐसी अनर्जी आ जाती हैं, कि मैं बस जल्दी सी ही और अच्छे से करी जाऊं, और वो बच्चे मेरे को होती हैं, लेकिन अपने जो सर का प्लेटफोर्म है, इस प्लेटफोर्म पे एक प्रोपर स्ट्यूल है में, बच्चा अगर एक बार कनेक्ट हो गया, तो मैं थोड़ा सा ओर डिटेल में जाना चाह रहा हूं, जैसे सर की क्लासें तो हैं हैं, सर की स्पेशल क्लासें, पीवा किसी को भी नहीं जानता था, और एक बार किसी से अगर आपा बात नहीं करें, डिरेक्ट हम किसी से बात नहीं कर सकते हैं, और स्पेशल वीडियो उनके अलवा भी एक अपना डिश्पी कून होता है, तो मेरे साथ वाले दोख क्या हैं, गुरूप डिस्क्रशन के दुरान, अपने अपनी मतलब हम डिस्कस करेंगे तो पता चल जाएगा उसके दोड़ान लश्ट के अंदर श्याम को सर एप की उपर पहले तो टेलिग्राम ग्रूप में में आप करवाते हैं एकने अच्छे से टेस्ट कि उन टेस्ट के अंदर वहां बच्चे का चाहिए अब उसकी कम क्यों की करें से लम्त यिल수 अधर बैन को हराग्या से लगते हैं तो कि ब्लपी उसक के लिए हारड हो लेकिन वुक लागें होकी दो बर्योर में के एक लिया सब हार लगरें लेकिन आब इतने अधे ऍच्छान लगने कि अनको इतनीपच भार पड़ लिया तो बारबरा मैन क्योंकि किसी भी चीज़ की अगर बार बार प्रैक्टिस करते हैं तो कमिया तो कहीं रहेंगे ना उसके जैसे हम टेलीग्राम पर भी बात कर रहें हैं गृूप डिसकुशन होता है उसी टाइम हमारी क्वेरी को भी सौल करते हैं उसके बाद नेक्स टाइम फिर रिपीट होते हैं सारे के सारी टेस्ट फिर रिपीट होते हैं रिपीट होते हैं तो एक्जाम आते आते इतनी बार रिपीट हो जाते हैं कि आई थिंक सबको आंसर भी याद हो जाते हैं कि पीवाई क्यू तो उनके लिए एक जैसे सर बोलते हैं ना हलवा हो गया हलवा है ना तो यह सब ख बच्चे हैं जो जून के बच्चे हैं उनके लिए आप थोड़ा सा कुछ और सजेस्ट करना चाहेंगे कि कैसे वो पढ़ें किस तरह से वो अपना टाइम से जून को फिक्स रखें जी मैं जैसे आप योग सुत्र बढ़ाते हो उनके अंदर एक सुत्र आता है पत्रुण जी का सहतु दिरें पसकार से वी तो दिरें अग्मिन में यानि कि हम दिरत काल तक निरंतरता के साथ बार बार हवियास करेंगे यानि कि पहले क्या होता है अब नए बच्चों के दिए में यह कहना चाहरा हूं कि कि उनके अंदर सबसे बड़ा परसन यह होता है तो यानि कि हम पढ़ रहे हैं तो सर्दा कर लो इतना इनफ है ने अलावा भी जितने और बच्चों ने कि आहें तो इतने बड़े लेगों पर हमने रजल्ट आया है तो सभी बच्चों की सर्दा और मेरी भी सर्दा से, तो हम जितना पढ़ रहे हैं, उसके अंदर हमारी सर्दा होने ही जरूरी है, सर्दा के साथ हम क्या करेंगे, उसके मिरंधरता बनाए रखेंगे, और बार बार अभियास करेंगे, तो यानि कि definitely मैं यह कह रहा हूं, जो हम प्राप करना चाहिए, गबरा प्राप करेंगे, तो इतने समय के अंदर भी मैं कहता हूं, कि अगर कोई बच्चा अगर से चाहरी कर रहा हैं, बढ़ बार एक्टिशन कर रहा हैं, सबसे बड़ी बात है PYQ, यह बात सर्वी कहते हैं, यह बात मैं कह रहा हूं, लेकिन सर्व का तो बहुत बड़ी लेवल क का एक्सप्रियांस है, बट मैं इसलिए कह रहा हूं, क्योंकि मैंने प्रेटिकली कर रखा हैं, क्योंकि पेपर बन के मैं 50 क्यूसन, मैं सुबह उठते ही एक बार कर देता था, साही मेरी बात में होती थी, उसके बाद 100 क्यूसन पेपर टू योगा के, यानि 150 क्यूसनों का स हैं, वो सर ने हमें सिखा रखी हैं, लेकिन उसके बाद में अनुसर के रहना है, इसा हमें सोचना नहीं पड़ता था, यह अप्रोच से जो सर ने हमें बनाई है, तो यह तो मैं कह रहा हूं, कि सर की जो वीडियो देखेंगे ना, और जो एक्स्लेनेशन देखेंगे, वो द कर लो, लेकिन पीवाई क्यू का करवाने का तो दृष्टी कोन है, जो अप्रोच है ना, वो अप्रोच है, जो सर ने एक्स्प्लेइन करवा रखी है, उस अप्रोच से ही अगर आपा करेंगे, तो मेरे कुल लग रहा है कि इतने समय हम कर पाएं, बिलकुल सही का आप मतलब जो पीवाई क्यू की जो अप्रोच सर ने दी है, वो शायद किसी ने भी नहीं दी है, चारों ओप्शन को, यानि कि जो बोलते हैं ना, उनका एक की पॉइंट है कि आपको जब भी हम पढ़ा रहे हैं, सिर्फ उतने पे मत रुकिये, एक किलोमेटर इधर और एक किलोमेटर इधर, आपको ऐसे जाना है, यानि कि वही वही पॉइंट पकड़ के आगे नहीं बढ़ना है आपको, आपको थोड़ा-थोड़ा इसके आस-पास के एरिया से भी जानकारी या नॉलिज होनी चाहिए, तो ये बहुत अच्छी चीज है, जो कि शायद पढ़ने वालों को य आपको बहुत बहुत शुप आपना है, जी में, इस कुछी में मैं आदनिया में के लिए और आदनिया सर के लिए दो लाइने बोलना जाओंगा में, आप में के लिए हैं, कहते ना, सुना था, रब दी आते हैं किसी ना किसी बाहने, सुना था, रब दी आते हैं किसी ना कि दीबानने आपका मेरी जिंदकी का स्मारना वो एसास है आपका मेरे जीवन को स्मारना वो मेरे लिए एसास है और हमारे आदमी गुरुजी के लिएन सुना है सुना है गुरु माबाब की शुरत होते हैं सुना है गुरु माबाप की सुरत होते हैं, इस कल यूग में गुरु बगवान की सुरत है, वाउ, वाउ अनिल जी, दिल के गहराईयों से, आपने भी कहा और सर ने भी सुना और आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत शुक्रिया, क्योंकि आप एक स्टार बनक एक्यूरेट योगा फैम्पली में तो इसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया और आपको बहुत सारी शुब कामनाएं भी आने वाली जिन्द्गी में भगवान आपको सफलता जो आपके मन में हो मन चाही सफलता प्राप्त करें धन्यवाद थैंक्यू मैं आपका प्राद में सेयरे जी मन भगवान रहे